Hi guys, welcome back to the channel. यारो बात करेंगे टेलीविजन की दुनिया की टॉप फोर न्यूज़ को लेकर। न्यूज़ काफ़ी धमाकेदार हैं, तो शुरुआत करते हैं यारो। पहली न्यूज़ है udaariyaan फैंस के लिए थोड़ी सी सैड न्यूज़ है, जहां आज यारो वीक 44 की B A R C T R P release हो चुकी है। तो यारो मैं आपको बता दूं कि udaariyaan की टी आर पी में थोड़ी सी गिरावट आई है, ज़्यादा यानी कि है तो अभी भी कलर्स का नंबर वन शो, लेकिन जो पहले हफ्ते की यानी इससे लास्ट वीक की जो टीआरपी थी udaariyaan की वो थी 2.8 और अभी जो वीक 44 की टीआरपी आई है वो आई है 2.5, यानी कि 0.3 का डिक्रीमेंट हुआ है। तो यार वो फैंस को और ज़्यादा गजब तरीके से शो को सपोर्ट करना होगा हमारे अंगद, तेजो, फतेह और जैस्मीन पूरी पलटन को। तो यारो अपने फेवरेट शो पर ज़बरदस्त तरीके से सपोर्ट बना के रखते हैं और इस टीआरपी को फिर से 2.8 और उससे प्लस लेके जाएंगे, राइट। तो यारो बढ़ते हैं सेकंड न्यूज़ की तरफ। सेकंड न्यूज़ है स्टार प्लस के शो ये रिश्ता क्या कहलाता है से रिलेटेड, जहां इस शो में धमाकेदार ट्विस्ट आ रहे हैं। अभिमन्यु सबके सामने खुलासा करेगा कि वो आरोही से नहीं अक्षरा से प्यार करता है और इसके लिए यारो फैंस को महा एपिसोड देखने के लिए मिलने वाला है। जी हाँ यारो, इस संडे को इस शो का हमें महा एपिसोड देखने के लिए मिलेगा शाम सात बजे। यारो साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इस शो में जो ये नई स्टार कास्ट आई है यानी कि मेन लीड्स जो आए हैं, इन्होंने भी शो को ज़बरदस्त तरीके से संभाल लिया है और शो अपने टॉप फाइव में जगह बनाने में बरकरार है। तो कितना पसंद आ रहा है आपको ये शो जरूर बताइएगा एंड रेडी हो जाइए फॉर महा एपिसोड। बढ़ते हैं यारो अगली न्यूज़ की तरफ। तो अगली न्यूज़ है एकता कपूर के मोस्ट पॉपुलर शो आने वाले शो नागिन सिक्स से रिलेटेड। जी हाँ यारो, जैसे कि बिग बॉस के वीकेंड के बारे में एकता कपूर ने नागिन सिक्स का आगाज़ की अनाउंसमेंट कर दी है कि 30 जनवरी से ये शो स्टार्ट होने जा रहा है। तो यारो सोशल मीडिया पर ये अनाउंसमेंट होते ही हंगामा मच गया है और फैंस जो हैं और नागिन फाइव के मेन लीड वीर और बानी की डिमांड कर रहे हैं। जी हाँ यारो, टीआरपी के मामले में नागिन फाइव ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाया, लेकिन इस शो के जो मेन लीड थे Sharad Malhotra और Surbhi Chandna, उन्होंने इस तरीके से फैंस के दिल में जगह बनाई कि अभी भी फैंस उनको फिर से डिमांड कर रहे हैं कि नए सीजन में वो हमें ज़रूर दिखे। इस तरीके की डिमांड्स सोशल मीडिया पर ज़बरदस्त तरीके से चल रही हैं। तो यारो क्या आप भी उन फैंस में से हैं जो वीर और बानी की डिमांड कर रहे हैं ज़बरदस्त तरीके से? बताइएगा जरूर नीचे कमेंट्स में। बढ़ते हैं यार अगली न्यूज़ की तरफ। अगली न्यूज़ है one of the most hottest real life जोड़ी की तरफ से, जहां पर कुणाल वर्मा और पूजा ने ये अनाउंसमेंट की है कि 15 नवंबर को वो दोनों फिर से शादी करने जा रहे हैं। तो साथ ही साथ जहां कुणाल ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि उनकी शादी 15 नवंबर को होगी, गोवा में होने वाली है और उनकी एक ख्वाहिश थी कि घोड़े पर उनके साथ उनका बेटा कृषिव बैठे, तो वो ये अपना सपना पूरा करने वाले हैं और फिर से दोनों हस्बैंड और वाइफ फिर से बंधन में बंधने जा रहे हैं। तो यार यही थी टीवी इंडस्ट्री की आज की टॉप फोर धमाकेदार न्यूज़। आपको कौन सी न्यूज़ पसंद आई comment में रिएक्शन जरूर बताइएगा और बाकी के अपडेट्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगा और अपडेट्स के साथ। बाय, टेक केयर।